अब पहली बार में बनाएंगे एकदम परफेक्ट besan k laddu. Hello everyone, welcome back to Kavita's Flavour. मैं लाई हूँ आपके लिए एकदम परफेक्ट besan k laddu ki recipe, जिसे आप पहली बार में ही बहुत आसानी से बना सकते हैं। इवन बिगनर्स भी बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।
besan k laddu बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ वन फोर्थ कप देसी घी। इसे हम पैन में डालेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अगर इस घी को चम्मच से नापा जाए तो ये लगभग चार चम्मच के करीब होगा। इतने घी में हम दो कप बेसन ऐड करेंगे। परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ हम बनाएंगे तो हमारे laddu एकदम अच्छे बनेंगे। तो घी मेल्ट हो गया, अब हम इसमें इसे ऐड कर देंगे। ये हमारा वन कप ऐड हो गया। अब मैं दूसरा कप इसमें ऐड कर रही हूँ। गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। घी हमें यहाँ पे इंस्टॉलमेंट में ऐड करना है। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम भून लेंगे। जो भी इसमें लम्स हैं उसे अच्छे से ख़त्म कर लेंगे। इस तरह से इन्हें हटाते जाएंगे और इसे भूनते जाएंगे। लगभग इस बेसन को भूनने में हमें बीस से बाईस मिनट लगेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। अगर आपने गैस का फ्लेम हाई कर दिया तो बेसन आपका जल जाएगा और laddu एकदम कड़वे हो जाएंगे। तो इस बात का ख़ास ध्यान रखें कि बेसन को लो फ्लेम पर हमें बीस से बाईस मिनट लगेंगे भूनने में। वापस मैं इसमें एक चम्मच देसी घी और ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे बेसन को आराम से भूनिएगा, थोड़ा वक्त ज़रूर लगता है, लेकिन besan k laddu बहुत अच्छे बनते हैं। बस इसे भूनते हुए हमें कम बीस मिनट के करीब हो चुके हैं और ये देखिए बेसन का टेक्सचर कुछ इस तरह का हो गया है। वापस मैं इसमें एक चम्मच देसी घी और ऐड करूँगी और अब इसे दो तीन मिनट के लिए और भून लेंगे। तो यहाँ पे बेसन से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और इसे हम देखिए बहुत अच्छा मॉइस्चर आ गया है। इसे दो तीन मिनट के लिए और भूनना है इस तरीके से। अब इसमें अच्छा कलर आ जाए तो या तो आप इसमें फूड कलर ऐड कर सकते हैं, बट मेरे पास इस टाइम फूड कलर नहीं है तो मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड करूँगी। हल्दी आप इसमें आराम से मिला सकते हैं, उसकी कोई खुशबू नहीं आती, कलर बहुत अच्छा आता है। तो आप थोड़ा सा पानी लीजिए लगभग तीन चार चम्मच के करीब और उसमें वन फोर टीस्पून हल्दी डाल दीजिए और उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस तरह से। और अब इसमें मैं इसे ऐड कर दूंगी, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास फूड कलर हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसमें ये कलर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ हमने हल्दी को अच्छे से मिला लिया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हल्दी की कोई खुशबू नहीं आएगी, यकीन मानिएगा बहुत अच्छे laddu बनेंगे। बस अब आप इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो मैं इसमें वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ और गैस को बंद कर देंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर हमने गैस को बंद कर दिया और इसे इस तरह से फैला के थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर। ये देखिए, इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का है और यहाँ पे हमने गैस बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। ये देखिए, इतना ठंडा हो चुका है कि हम इससे हाथ लगा सकें। बस इतना ही ठंडा होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है हमें। अब हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर शुगर। तो मैं दो कप बेसन में ऐड कर रही हूँ लगभग सवा कप के करीब पाउडर शुगर। तो ये मैंने लगभग एक कप डाला है और, और वापस मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप। तो ये मैंने सवा कप के करीब यहाँ पे पाउडर शुगर ऐड किया है। आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे अच्छे से मिलाएंगे इस हाथों से ताकि इसमें कोई गांठ ना रहे और ये जल्दी से मिक्स होके ये हम गरम-गरम laddu बना लें। अगर ये ठंडा हो गया तो laddu हमारे अच्छे नहीं बनेंगे। और एक और बात, अगर आपका ये मिक्सचर ज़्यादा ड्राई हो गया तो आप यहाँ पे एक चम्मच देसी घी और ऐड कर सकते हैं। वैसे तो इस परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आप बनाएंगे तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मेरे laddu बहुत अच्छे बन रहे हैं इस तरीके से। बस यहाँ पे आप जल्दी से laddu बना लीजिए। ये लीजिए, हमारा laddu बनके तैयार हो गया है। अगर आप इसी परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे तो कोई भी आसानी से इस तरह से laddu बना सकता है। तो ये देखिए, इसे बाद में हम पिस्ता या बादाम के साथ गार्निश कर देंगे और ये laddu हमारा तैयार हो गया। तो है ना एकदम इजी। तो इस तरीके से कोई भी बहुत आसानी से laddu बना सकते हैं परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। बहुत ही टेस्टी और अच्छे laddu बनके तैयार होंगे। इसी तरह से हम इसे मैंने दूसरा laddu बना लिया और उस पर मैं बादाम की कतरन लगा देती हूँ इस तरीके से। ये देखिए कितने अच्छे laddu बनके तैयार हुए हैं ना। इसी तरह से हम सारे laddu बना के तैयार करेंगे। I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास ही में दिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching my channel.